अवैद खनन माफियाओं की गुंड़ई, पुलिस से की गई सर्याम अभद्रता दी धम की, अवैद खनन का मामला पकड़ने पर वर्दी वालों के साथ दिन दहाडे सर्याम अभद्रता वा गुंड़ई की गई, लखनो सचवाले तक खुद की पहुँच होने की हनक दिखाने पर थाना भखमोरा में तैनाद पुलिस कर्मी सुरिंद्र कुमार तथा रोविन कुमार मंगलबार सुभह करीब दस बजे मौके पर पहुँचे, अवैद खनन करती ट्रैक्टर ट्राली को पकड़ दिया गया, मौके से ट्रैक्टर ट्राली का चालक फरार हो गया, पुलिस क पुलिस कर्मियों का रास्ता रोक लिया, अभद्रता गाली गलोज करते हुए पुलिस कर्मियों पर हमला होने को ट्रैक्टर ट्राली पर चड़ गया, लखनो सचवाले तक पहुच होने की हनक दिखाते हुए पुलिस कर्मियों को धमकी दी कि दो मिनिट के अंदर पर करा देगा पब्लिक के लोगों ने पूरे घटना क्रम का वीडियो बना लिया कुछी देर में सोशल मीडिया पर तेजी से वीडियो वाइरल होने लगा पुलिस कर्मियों ने पुटे घटना की जानकर याधिकारियों को दिया पूरे मामले में भमोरा थाने की प्रभारी ट्रेनी सीओ डॉक्टर दीपशिखा अहिवरन को निर्देश दिये की फॉरान इस व्यक्ति के खिलाफ खटोर कारवाही की जाए पुलिस ने धरा 341, 353, 504, 506 IPC के तहट दवंग सुनील कुमार के खिलाफ F.I.R. दर्ज की है इस्थानी जानकार के मताबिक थाने की हवालात की हवा खाते ही पुलिस कर्मियों का दो मिनट के अंदर ट्रांसफर कराने की धंकी देने वाले शक्त की स्तारी की सारी अकड निकल गई पुलिस के अधिकारियों ने बताये कि इस पूरे मामले में पुलिस कर्वियों से अबद्रता करने वाला शक्स खरनन माफिया है ट्रेक्टर ट्राली के फरार चाला की तराश जारी है खरनन माफिया के और कौन-कौन से गुरगे हैं उनको भी चिन्नित किया गया है इस आङए अशयों खांड को प्रहिए। कि अराम साटक चखेंद है। कि मेलेगल भी तोट्री पारों संथ में बहुत थे। है निए जिना नवागरी शकूल में निए पता नहीं को नहीं है यह कुछ नाम आंदो बताने रहाँ ना है यह राफ्ते में यहां रोग लिए है यहां पर लिए यहां यहां इस निए बात की जिए है अल्कॉम जा स्वाजी बुद्धन सेगा है हलो सार नमस्थे रहा अब जाए यहां अब जाएगा थाने कुछ आएगा थाने कुछ आएगा ठीक है आप बात करिये अपनी मैं बात कर रहा हूं ठीक है ठीक है अभी ट्रेक्टर हमारत होने नहीं जाएगा आप किस्ते बात कर लिए करिया नहीं जाएगा अब यदा को गिरफतार किया गया है चुकि सरकारी कारह में बादा डाल रहा थे और इस तरह के मनबढ़ी को ठीक से समझाना जरूरी है कि क्या चल रहा है तो इस पर योग पंजिक्रिद करके और माने नियाले मन को रिमान के लिए भेज दिया गया पता नहीं इसको चेक्षी किया जा था इसी बीच में ये घटना हुई